हेलो नमस्कार student, welcome to innovationstudy channel. आप सभी का यहाँ पे स्वागत करते हैं। जैसा कि आप सभी से मैंने वादा किया था कि चैप्टर वाइज आपको most important question बताए जाएंगे। ये आपको अच्छे से एग्जाम में पढ़ के जाना है। जितने भी प्रश्न के निशान लगाता हूँ वो आपको अच्छे से एग्जाम में पढ़ के जाना है। और इनकी आ, इनका जो हल होगा वो एक महामैराथन क्लास में आपको करवाया जाएगा। एक बार खुद निकाल लीजिएगा, एग्जाम से पहले पहले एक महामैराथन क्लास रहेगी, उसमें आपको सब कुछ डिटेल से इन प्रश्नों का सॉल्यूशन भी करवाया जाएगा। तो, तो, तो चलिएगा, सबसे पहले आ, ये हमारे व्हाट्सअप नंबर है, इससे आप जुड़ेंगे तो आपको वहाँ से आ, एक ग्रुप बना रखा है, उसका लिंक सेंड कर देंगे ताकि आप हमारे साथ में जुड़े रहें। एग्जाम से पहले पहले एक बार मैथ का पूरा रिवीजन अपन पढ़ने वाले हैं। तो सबसे पहले अपन उठाते हैं एक्सरसाइज 1.1, उसमें देखते हैं कौन-कौन से प्रश्न आपको पढ़ने हैं। अब आपके सामने एक्सरसाइज 1.1 आ जाती है। इसमें आपको सबसे पहले दूसरे का पहला प्रश्न निकालना है। इसमें दूसरे का आप निकाल लेना तीसरा, और इसका निकाल लेना पांचवा, तीसरा और पांचवा निकालना है। इसके बाद में आप इसमें से कोई एक प्रश्न निकाल लें, जैसे आप इसमें से आ, निकाल लें छठा प्रश्न निकाल लें, और इसमें ज़्यादा प्रश्न निकालने की आपको आवश्यकता नहीं है, ठीक है। इतने ही प्रश्न इसमें निकालने हैं। एक बार दोबारा, पहले का दूसरा, दूसरे का तीसरा, पांचवा और छठा प्रश्न आपको ये जरूर निकालने हैं। ये इंपॉर्टेंट है, इसमें ये आपको एक बार जरूर निकालने हैं। इसके बाद में अपन चलते हैं एक्सरसाइज 1.2 पे। तो बीच में आपके पास में ये प्रश्न दसवां और ग्यारहवां नहीं देखा हमने। दसवें और ग्यारहवें में आपको ये जरूर पढ़ना है, दसवां प्रश्न भी पढ़ना है और ग्यारहवां प्रश्न भी पढ़ना है। ये थोड़े से इंपॉर्टेंट होते हैं एमसीक्यूज के लिए, फिल इन the blank के लिए ये प्रश्न बढ़िया प्रश्न है। तो इनके ये सारे आपको डिटेल से पढ़ने पढ़ने हैं, बस याद रखने हैं आपको, ठीक है। इसके बाद में चलते हैं एक्सरसाइज 1.2 पे। अब देखिएगा आपके सामने एक्सरसाइज 1.2 आ जाती है। इसमें आप दूसरा प्रश्न निकालें, तीसरा प्रश्न निकालें और चौथा प्रश्न निकालें, बस तीन कंटिन्यू प्रश्न इसमें निकाल लें। बाकी पांचवा हो जाएगा, छठा भी हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है, छठा भी हो जाएगा। Is that clear? बाकी आपको क्वेश्चन इसमें निकालने की आवश्यकता नहीं है, जैसा कि दूसरा, तीसरा और चौथा प्रश्न इसमें कंटिन्यू निकालें। इस सभी प्रश्नों का सॉल्यूशन भी आपको करवाया जाएगा। इसके बाद में देखते हैं कोई एक्सरसाइज है क्या। इसके बाद में कोई एक्सरसाइज नहीं है, यानी पहला चैप्टर हमारा कंप्लीट हो चुका है। तो एक बार इन प्रश्नों के निशान लगा लें और इनको अच्छे से आप पढ़ भी सकते हैं। तो चलिएगा आज की क्लास में इतना ही, नेक्स्ट क्लास में मिलेंगे कुछ नए के साथ। जय हिंद, जय भारत।